हम लोग साइंस के महत्वपूर्ण सीरीज में पार्ट नंबर तीन, वीडियो नंबर तीन लेकर आ गए हैं। आज का पहला क्वेश्चन है, काला हीरा काला शीशा किसे कहते हैं? काला हीरा तथा काला शीशा किसे कहते हैं? क्रमशः कार्बोनेडो और ग्रेफाइट को। काला हीरा कहते हैं कार्बोनेडो को और काला शीशा कहते हैं ग्रेफाइट को। अगला क्वेश्चन, शरीर की सबसे छोटी अस्थि है स्टेपिज, जो कि कान में पाया जाता है। और पूछेगा सबसे लंबी हड्डी कौन सी है, तो वो है फीमर, जो कि जांघ में पाया जाता है। फीमर जो कि जांघ में पाया जाता है। अगला क्वेश्चन, जीवन रक्षक हार्मोन है एड्रीनल को। जीवन रक्षक हार्मोन एड्रीनल हार्मोन को कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रकाश संश्लेषण अधिक होती है लाल रंग के प्रकाश में। प्रकाश संश्लेषण अधिक होती है, लाल रंग का तरंगदैर्ध्य अधिक होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आत्महत्या की थैली किसे कहते हैं, जिसे इंग्लिश में सुसाइड बैग भी कहते हैं? लाइसोसोम को आत्मघाती की थैली या आत्महत्या की थैली या सुसाइड बैग के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, द्रवित पेट्रोलियम गैस यानी कि एलपीजी, इसका शॉर्ट रूप हो गया एलपीजी, द्रवित petroleum gas, liquid petroleum gas. तो ब्यूटेन तथा प्रोपेन गैसों का मिश्रण होता है। ब्यूटेन तथा प्रोपेन गैसों का मिश्रण होता है। इसका ट्रिक आप याद कर सकते हैं, बीपी, बी से ब्यूटेन, पी से प्रोपेन। अगला क्वेश्चन, प्रोटीन की फैक्ट्री कहलाता है राइबोसोम को प्रोटीन का फैक्ट्री कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, डीएनए और आरएनए है न्यूक्लिक एसिड या न्यूक्लिक अम्ल। डीएनए और आरएनए है न्यूक्लिक एसिड और न्यूक्लिक अम्ल। नेक्स्ट क्वेश्चन, शरीर का, मानव शरीर का सामान्य तापमान फारेनहाइट में अंठानवे पॉइंट छः फारेनहाइट, डिग्री सेल्सियस में सैंतीस डिग्री सेल्सियस, केल्विन में तीन सौ दस केल्विन होता है। ये तीनों याद रखना बहुत जरूरी है एग्जाम के दृष्टिकोण से। अगला क्वेश्चन, मनुष्य में लिंग निर्धारण होता है पुरुष के क्रोमोसोम पर, न कि स्त्री के। मनुष्य में लिंग का निर्धारण होता है सिर्फ पुरुष के क्रोमोसोम पर, न कि स्त्री के क्रोमोसोम पर। नेक्स्ट क्वेश्चन, मान हम शरीर में मांसपेशियां की संख्या होती है छः सौ उनचालीस। शरीर में मांसपेशियां की संख्या होती है छः सौ उनचालीस।
शरीर का सबसे कठोर तत्व है, शरीर का सबसे कठोर तत्व एनामेल। एनामेल यानी इसे एनामेल भी कहते हैं, जो दांत की हड्डी होती है, एनामेल। संसार का सबसे बड़ा पक्षी है शुतुरमुर्ग। संसार का सबसे बड़ा पक्षी शुतुरमुर्ग है। खोपड़ी में कुल अस्थि होती है, खोपड़ी में कुल आठ हड्डी होती है, खोपड़ी में कुल आठ हड्डी होती है। इसे याद कर सकते हैं, खोपड़ी लिख लेंगे और इसको आठ बना देंगे, यानी खोपड़ी में क्या होगा तो आठ गो हड्डी होती है। जीन के संश्लेषण से संबंधित व्यक्ति कौन है? जीन के संश्लेषण से संबंधित व्यक्ति कौन है? हरगोविंद खुराना। हरगोविंद खुराना। संसार का छोटा पुष्प यानी फूल बुल्फिया है। संसार का छोटा फूल बुल्फिया है। पुरुष जीन संगठन होता है, पुरुष जीन संगठन होता है एक्स वाई, और महिला में पूछेगा तो एक्स और एक्स। प्रकाश संश्लेषण क्रिया में ऑक्सीजन मिलता है जल से। प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होता है तो ऑक्सीजन कहाँ से मिलता है? जल से, यानी जल के फार्मूला एच टू ओ होता है, इसी में से ऑक्सीजन निकलता है बाहर। प्रकाश संश्लेषण के लिए आवश्यक गैस कौन है? Carbon dioxide. देखिए प्रकाश संश्लेषण के लिए आवश्यक गैस कार्बन डाइऑक्साइड हो जाएगा। इसके बाद और भी क्वेश्चन है। कार्बन डाइऑक्साइड जल हो जाएगा, प्रकाश, उसके बाद क्लोरोफ्लोरोकार्बन हो जाएगा सी एफ सी। इसी प्रकार गैस जो प्रकाश संश्लेषण के लिए आवश्यक गैस है सी ओ टू, जल, क्लोरोफ्लोरोकार्बन, खनिज लवण इत्यादि। मधुमेह रोग होता है इंसुलिन की कमी से। मधुमेह रोग होता है इंसुलिन की कमी से। अगला क्वेश्चन है, पौधों का मुख्य प्रकाश संश्लेषी अंग कौन सा है? पत्ती। पौधों का प्रमुख प्रकाश संश्लेषी अंग कौन सा है? तो पत्ती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ब्रांकाइटिस एक रोग है। ब्रांकाइटिस एक रोग है कृत्रिम हृदय रोग। ब्रांकाइटिस एक रोग है कृत्रिम हृदय रोग। एक लड़का एक लड़का अपने पिता से क्रोमोजोम पाता है। एक लड़का अपने पिता से क्रोमोजोम पाता है बाईस प्लस वाई, बाईस प्लस वाई, यानी कि कायिक गुणसूत्र की संख्या कितनी होती है? तो बाईस जोड़ा होता है।
है तोरा पता ना है।
देखिए आप सेट नंबर फोर की ओर हम लोग बढ़ते हैं। सेट नंबर फोर, यूरिया अधिकतम मात्रा में पाई जाती है मूत्र में। यूरिया अधिकतम मात्रा में मूत्र में पाई जाती है। पेप्सिन का एक उदाहरण है एंजाइम। पेप्सिन का एक उदाहरण क्या है? एंजाइम।
जोड़ा हम बान्है छै।
दूध में नहीं पाया जाता है विटामिन सी। दूध में विटामिन सी नहीं पाया जाता है। दूध में नहीं पाया जाता है विटामिन सी नहीं पाया जाता है। विटामिन सी का रासायनिक नाम है एस्कॉर्बिक एसिड यानी एस्कॉर्बिक अम्ल, जो कि खट्टे फलों में पाया जाता है और इसका अमला सर्वाधिक स्रोत है, यानी अमला विटामिन सी का, जिसे विटामिन सी का कटोरा भी कहते हैं। टॉक्सिन है एक जहरीली पदार्थ। टॉक्सिन क्या है? एक जहरीली पदार्थ। एंजाइम की रचना होती है अमीनो अम्ल से। एंजाइम की रचना होती है अमीनो अम्ल से। फलों और सब्जियों में नहीं पाया जाता है। फलों और सब्जियों में नहीं होता है विटामिन डी। विटामिन डी सूर्य के प्रकाश से प्राप्त होता है, जिसे हार्मोन का विटामिन भी कहते हैं। मलेरिया का परजीवी है मादा एनोफिलीज मच्छर। मलेरिया का परजीवी है मादा एनोफिलीज मच्छर। मानव मूत्र में उत्सर्जित होता है विटामिन सी। मानव मूत्र में उत्सर्जित होता है विटामिन सी। इसका नाम रासायनिक नाम एस्कॉर्बिक एसिड। अमला का कट अधि जो कि अमला में प्रचुर मात्रा में पाया जाता है, खट्टे फलों में पाया जाता है। दूध में उपस्थित प्रोटीन है कैसीन। दूध में उपस्थित प्रोटीन है कैसीन और कैरोटीन के कारण दूध का रंग हल्का पीला होता है, कैरोटीन के कारण, और कैसीन के कारण दूध का रंग हल्का उजला होता है। मेढक के हृदय में चेम्बर यानी कि कक्ष होते हैं तीन। मेढक के हृदय में कक्ष यानी कि चेम्बर होते हैं तीन और मनुष्य में चार होते हैं। मानव शरीर का महत्वपूर्ण ग्रंथि है पिट्यूटरी ग्रंथि। मानव शरीर का महत्वपूर्ण ग्रंथि है पिट्यूटरी ग्रंथि। मानव शरीर में प्रचुर मात्रा में पाया जाता है कैल्शियम। मानव शरीर में प्रचुर यानी भरपूर मात्रा में पाया जाता है कैल्शियम, जिसका संकेत होता है सी, जो कि बीस नंबर पर होता है। कोशिका का अनुवांशिक पदार्थ है डीएनए। कोशिका का अनुवांशिक पदार्थ है डीएनए। अनुवांशिक के नियम का जन्मदाता है ग्रेगर जोन मेंडल। अनुवांशिक के नियम का जन्मदाता ग्रेगर जोन मेंडल है। किसान का परम सहायक है केचुआ। केचुआ को किसान का मित्र भी कहते हैं। केचुआ एक प्रकार का उभयलिंगी जंतु है। कोशिका में केंद्रक का पता लगाया जाता है। कोशिका में केंद्रक का पता लगाया रॉबर्ट ब्राउन ने अठारह सौ इकतीस ईस्वी में। केंद्रक को न्यूक्लियस भी कहते हैं। कोशिका में केंद्रक का पता नहीं, केंद्रक का खोज किसने किया था? रॉबर्ट ब्राउन ने। कब किया था? अठारह सौ इकतीस में किया था।
सबसे बड़ा फल तथा पुष्प है। सबसे बड़ा फल है आर्किडस और उसके बाद फूल है रेफ्लोसिया, रेफ्लोसिया। स्तंभ कंद, घन कंद, शलकंद तथा प्रकंद का उदाहरण है। देखिए स्तंभ कंद का उदाहरण है आलू, बंडा, केसर, प्याज, अदरक, हल्दी। अमरूद, अंगूर, शरीफा, टमाटर के खाने योग्य भाग कौन सा है? फल भित्ति उसका हम लोग खाते हैं। अमरूद का भी फल भित्ति, अंगूर का भी फल भित्ति, शरीफा का भी फल भित्ति, टमाटर का भी फल भित्ति खाते हैं। यानी अमरूद का हम लोग पूरा के पूरा पोर्शन खा जाते हैं, इसलिए उसे फल भित्ति कहते हैं। लीची का हम लोग एरिल खाते हैं। आम, पपीता, बेर के खाने योग्य भाग है मध्य फल भित्ति। मध्य माने बिचला भाग हम लोग खाते हैं, यानी बीज को हम लोग बिक देते हैं, जो इसमें गुद्दा होता है इसी गुद्दा को हम लोग खाते हैं। अदरक तथा आलू के खाने योग्य भाग है तना। अदरक एवं आलू के हम लोग तना खाते हैं, न कि जड़ खाते हैं। मानव शरीर में रक्त की मात्रा शरीर के भार का कितना होता है? सेवन परसेंट होता है और इसका पीएच मान सात पॉइंट चार होता है, जो कि हल्का क्षारीय होता है। रक्त का रंग लाल हीमोग्लोबिन के कारण होता है और हीमोग्लोबिन में लोहा यानी कि एफी पाया जाता है। चलिए सेट नंबर पाँच देखते हैं। मनुष्य के मस्तिष्क का वजन कितना होता है? तेरह सौ पचास से चौदह सौ ग्राम होता है। मनुष्य में मस्तिष्क का वजन तेरह सौ पचास से चौदह सौ ग्राम होता है। ऊँट की गर्भ गर्भावधि काल कितना है? तो क्रमशः तीन सौ बीस से तीन सौ पचास दिन होता है। भैंस तथा गाय का गर्भावधि का काल होता है दो सौ अस्सी तथा तीन सौ दिन होता है। पैतृकता सिद्ध करने में सहायक होता है डीएनए और फिंगरप्रिंट। पैतृकता सिद्ध करने में सहायक होता है डीएनए और फिंगरप्रिंट। दूध में पाए जाने वाली शर्करा है लैक्टोज। दूध में पाए जाने वाला शर्करा है लैक्टोज। देखिए दूध या दही वाला जितना बात आए शुरू में लैक लैक्टोज है, लैक लिखा होगा, आराम से मार देना है। शुरू में लैक मिलेगा, आराम से मार देना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मूत्र का निर्माण होता है वृक्क में, इसको किडनी भी कहते हैं, इसे किडनी भी कहते हैं। सबसे लंबा कृमि कौन सा है? टेपवर्म। प्रकाश वर्ष मात्रक है दूरी का। प्रकाश वर्ष दूरी का मात्रक है, न कि समय का मात्रक है।
एक प्रकाश वर्ष बराबर में नाइन पॉइंट चार छः गुने दस के पावर पंद्रह, दस के पावर पंद्रह मीटर होता है। कपड़ा सुखाने तथा दूध से मक्खन निकालने वाली मशीन कार्य करता है अपकेंद्रीय बल के सिद्धांत पर। देखिए बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। कपड़ा सुखाने तथा दूध से मक्खन निकालने वाली मशीन कार्य करता है अपकेंद्रीय बल के सिद्धांत पर। इसमें क्या होता है, बल केंद्र से बाहर की ओर लगता है। एक अश्व शक्ति बराबर होता है सात सौ छियालीस वाट के बराबर होता है। एक अश्व शक्ति यानी हॉर्स पावर, इसे एक एच पी भी लिखते हैं शॉर्ट में, एक एच पी लिखते हैं। देखिए जल का घनत्व अधिकतम तथा आयतन न्यूनतम होता है चार डिग्री सी पर। जल का घनत्व चार डिग्री सेल्सियस पर अधिकतम होता है और आयतन न्यूनतम होता है। पदार्थ का लघुत्तम अंश क्या है? क्वार्क। पदार्थ का लघुत्तम अंश क्या है? क्वार्क। लेंस की क्षमता का एस आई मात्रक क्या है? डायोप्टर। लेंस की क्षमता का एस आई मात्रक डायोप्टर है। इंद्रधनुष में इंद्रधनुष के नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंद्रधनुष के बीच का रंग होता है हरा। इंद्रधनुष के बीच का रंग होता है हरा। रंग का प्रकीर्णन निर्भर करता है तरंगदैर्ध्य पर। रंग का प्रकीर्णन निर्भर करता है उसके तरंगदैर्ध्य पर। रेटिना पर बना प्रतिबिंब होता है। देखिए रेटिना को हिंदी में कहते हैं दृष्टि पटल। दृष्टि पटल। रेटिना पर बना प्रतिबिंब होता है वास्तविक उल्टा वस्तु से छोटा। वास्तविक उल्टा वस्तु से छोटा। रेटिना पर बना प्रतिबिंब होता है वास्तविक उल्टा और वस्तु से छोटा। इंद्रधनुष बनता है सूर्य के विपरीत दिशा में। इंद्रधनुष सूर्य के उल्टा दिशा में बनता है, जो कि कभी भी बारह बजे दिन में नहीं बनता है, यानी दोपहर में नहीं बनता है। देखिए इंद्रधनुष दो प्रकार के होते हैं, एक को कहते हैं प्राथमिक, दूसरे को कहते हैं द्वितीयक। प्राथमिक इंद्रधनुष सफेद दिखता है, थोड़ा साफ साफ, और द्वितीयक इंद्रधनुष धुंधला धुंधला दिखाई देता है। फ्यूज तार किससे बना होता है? टीन और सीसा के मिश्र धातु। फ्यूज तार टीन और सीसा के मिश्र धातु से बना होता है। सूर्य प्रकीर्णन के कारण अंतरिक्ष यात्रियों को आकाश दिखाई देता है काला। इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। सूर्य प्रकीर्णन के कारण अंतरिक्ष यात्रियों को आकाश दिखाई देता है काला। समुद्र का जल नीला दिखाई देता है प्रकीर्णन के कारण। समुद्र का जल दिखाई देता है प्रकीर्णन के कारण।
वायु का बुलबुला जल में व्यवहार करता है अवतल लेंस की भांति। वायु का बुलबुला जल में व्यवहार करता है अवतल लेंस की भांति। तारे के टिमटिमाने का कारण है प्रकाश का अपवर्तन। तारे के टिमटिमाने का कारण है प्रकाश का अपवर्तन। हीरा का चमकना एवं मृजमृजिका बनने का कारण है पूर्ण आंतरिक परावर्तन। पूर्ण आंतरिक परावर्तन।